आज की रेसिपी में हम बनाने वाले हैं बहुत ही यमी आलू टिक्की चाट इसका टेस्ट बिल्कुल मार्केट जैसा होने वाला है तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखें तो यहां पर हमने आलू को बॉइल कर लिया है और फिर आप वन बाइवन करके सारे आलू को इस तरीके से ग्रेट करेंगे भ्यान रहें आपको आलू को ग्रेट करके यूज करना है बहुत से लोग क्या करते हैं आलू को मैश करके फिर टिक्की बनाते हैं उससे जो है टिक्की अब ही रेडिंग सीजन चल रहा है तो आप लोग ये रेसिपी ज़रूर बनाए तो ये देखिए इस तरीके से आपको सारे आलू को ग्रेट कर लेना है अब इसमें हम डाल देंगे तीन बड़े चम्मच कॉन फ्लोर और फिस में हम डालेंगे तीन बड़े चम्मच राइस फ्लोर ये भी आपको इसमें डालना है इससे जो टिक्की बनती है वो काफी क्रंची बनती है और जब आपका टिक्की क्रंची बनता है तो चाड भी बहुत ही यम्मी आता है तो आपको यह प्रोसेस जरूर करना है तो यह देखिए इसे काफी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है आपको अब इसमें एक चम्मच के करीब ऑईल डालेंगे और फिर ऑईल को भी अच्छी तरीके से आपको ऐसे मिक्स कर लेना है एक बार आपकी रेसिपी घर पर बनाईए आप बाहर जाकर जो चाट खाते हैं उसे काफी अच्छा आपको इसमें टेस्ट मिलेगा फिर आप बाहर का ख बाउख के बिद्ध हो गया है अब हम इसका टिक्की बनाएंगे तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा ले लेना है हाथ में और छो करना देखे दरीकिष्चे इस तरीके से आपको टिक्की बना लेना है हम सारा बना के रख लेंगे उसके बाद इसे हम डीफ्राइब करेंगे अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसे पी अगर पसंद आया करें तो वीडियो को लाइक भी कर दिया करें तो यह देखिए सारी टिक्की बन गई है अब इसे हम फ्राइब करेंगे तो पैन में आपको ओईल लेना है ओईल थोड़ा ज्यादा लेना है आपको और इसमें वन बाई वन करके हम सारे टिक्की को ऐसे प्लेस कर देंगे और गैस का फ्लेम आपको मीडियम करके इसे पांस से दस मिनट तक इसे ऐसे फ्राइब करना है अब इसे हम वन बाई वन करके सारे टिक्की को ऐसे पलट देंगे ताकि यह दोनों साइट से अच्छी तरीके से सिख जाएं इसमें थोड़ा आइल ज्यादा लगेगा आपको बड़ प्रेनिंग सीजन है तो थोड़ा आइल खाना बनता है तो अगर आप लोग हेल्थ कॉंशिस है फिर भी आप लोग एक बार इसे जरूर बनाएं कि इसे द स्लोव ख्लैनं पर नहीं मीडियूम पर ही आपको से ला dugț KP इस दोनों साइट से काफी बड़ा तरीके से शिक चुका है अब हम क्या करेंगे से थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि यह प्लै वाल्थ हो जाए और अंधर तक भी काफी अच्छी से सशिंग जाए यह इस तरीके से आपको सब को ऐसे फ्लैट कर देना है यह देखें अभी सारे जो है वो फ्लैट हो चुके हैं अब इसको हम 5-10 मिनट और ऐसे स्टाइकेंगे ताकि यह थोड़ा ग्रंची हो जाए यह देखें यह काफी हद तक सीख चुका है अब इसे हम सर्व करने का प्रोसेस देखेंगे तो आपको दो टिककी ऐसे रख लेना है और फिर इसमें हम डालेंगे 2-3 चमच दही यह देखें इसको ऐसे चारों करब से आपको दही स्प्रेट करना है और यह है इमली की मीठी टेस्टी बनता है तो यहां पर हमने मीठी चटनी डाल दी है अब इसमें हम हरी चटनी डाल रहे हैं आपको जित्ता भी तीखा पसंद हो अब हरी चटनी में उतना आप मिर्ची डाल सकते हैं उपर से हम थोड़ा सा दही डालेंगे और थोड़ा सा मीठी चटनी और फिर प् मीठी चटनी और थोड़ा सा दही तो ये देखे आपका यम्मी माउथ वाटरिंग आलू टिकी चाट बन करके तयार है आई होप आपको ये रेसेपी पसंद आई होगी तो प्लीज अपने फ्रेंस और फैमिलीज के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें चैनल पे नए हैं त तो इसे लाइक भी कर दें थैंक्स फॉर वाचिंग